नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब? आनंद में। अभ्युदय सिविल्स एकेडमी में हम RAS Mains का पेपर 4 की तैयारी कर रहे हैं। इस पेपर 4 के डिस्कशन में हमने पहले बेसिक कुछ, अ, hindi vyakran और हिंदी की समझ पैदा करी थी भैया। उसके बाद हमने संधि के <clears throat> नियम पढ़ने स्टार्ट कर दिए थे, मतलब संधि वाला चैप्टर हमने स्टार्ट कर दिया। संधि चैप्टर में हमने नियम 7 तक देख लिए थे। नियम 7, ये लास्ट अपना नियम 7 ही था जिसमें हमने त थ का मूर्धन्य देखा था, म संबंधी नियम अब आज हम देखेंगे। देखो ये म संबंधी नियम बड़ा प्यारा और बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है, इसमें से भी एक प्रश्न आने की उम्मीद काफ़ी रहती है। तो प्रेम से समझना, कोई संकट आए तो मुझे मैसेज कर देना। एक वो पुनः बता दूं भैया, वो बुक जो है हमने आ, आपका शेरपुर करके गांव है, वहां पर बेसिकली क्या कुरियर की सर्विस जाती नहीं है। कल दो विद्यार्थियों के आ, अपने बुक के लिए मैसेज आए थे, ऑर्गेनाइजर बुक के लिए। तो भैया वो बुक फिर अपने इंडियन पोस्ट से भेजिए। जो हमारा जो आ, कुरियर है DTDC, जिसके साथ अपना कोलैबोरेशन है, इस कुरियर की उस गांव में शेरपुर गांव तक बुक पहुंचाने की सेवाएं नहीं उपलब्ध है। तो इसलिए कल तो नहीं हुआ पाया था ये आपके कुरियर, आज होगा ये। ये वापस रिटर्न कर दिया था इनने कि सर हमारे यहाँ पर डेस्टिनेशन नहीं है कुरियर की, तो आज इंडियन पोस्ट से इसको कर देंगे। तो मोस्ट प्रॉब्ली अगर आपको आज करते हैं तो परसों वाले रोज तक ये बुक मिल जाएगी। ठीक है मित्र, कोई शंका? और फिर भी कोई शंका हो तो ये अपना व्हाट्सएप नंबर है, इस पर मैसेज छोड़ देना। एक है ना junior Accountant का पेपर 2 के लिए आ, दो गुरुजी हैं, उनसे अपनी बात चल रही है, दोनों टॉप के गुरुजी हैं। और तीसरा भैया कि चूँकि राजस्थान में कॉमर्स कॉलेज सबसे टॉप कॉलेज है, और उसी कॉलेज में भैया अपन ने अकाउंट बी कॉम करी है, एम कॉम करी है, तो अपना भी ये बड़ा फेवरेट सब्जेक्ट है, तो इसके पार्ट भी अपन पढ़ाएंगे। तो पेपर 2 junior Accountant का स्टार्ट कर रहे हैं हम जल्दी, तो उसके लिए भी जो जो विद्यार्थी जिनको लगता है कि साहब इसमें आ, हम पढ़ना चाहते हैं, तो एक बार है ना, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर भी जो junior Accountant की तैयारी करना चाहते हैं एक बार बता दीजिएगा। तीसरी बात कि क्या आप जयपुर में ऐसे कितने विद्यार्थी हैं जो ऑफलाइन कोचिंग लेना चाहेंगे? हमें बड़ी संख्या पे हमें नहीं जाना चाहते, हम चाहते हैं कि एक कम से कम एटलीस्ट 30 एक बच्चों का बैच बन जाएगा ना, तो ऑफलाइन हम जयपुर में स्टार्ट कर देंगे आपका junior Accountant का पार्ट भी। अगर वो लगता है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम ऑनलाइन ही इसको फिर लेके आएंगे। देखो क्या है कि ऑफलाइन में ना जो एक्सपेंसेस हैं वो एकदम से 15 गुना बढ़ जाते हैं। जैसे यहाँ हम रेंट देते हैं 5000 रुपये एक रूम का, सपोज करो, तो भैया वहाँ पर हमें सीधे देना पड़ जाएगा 15-20 हज़ार रुपये का अपन को हॉल लेना पड़ जाएगा, बाकी व्यवस्थाएं करनी पड़ जाएगी, तो एक्सपेंसेस एकदम से बढ़ जाते हैं। तो फिर भी यदि आप चाहेंगे तो बता देना एक बार ऑफलाइन के भाई हम विचार कर रहे हैं, और ऑनलाइन आपको फिर मिली जाएगी क्लासेस, ऑनलाइन में तो कोई समस्या है ही नहीं। ऑफलाइन और ऑनलाइन की फ़ीस पे भी फिर जो हमारा खर्चा है उसके अनुपात पे फीस कम भी रहेगी।
चलिए स्टार्ट करते हैं नियम नंबर आठ, म संबंधी नियम। क्या है साहब ये? स्वर रहित म है और इसके आगे यदि म और कोई स्वर आ जाता है तो इस म में कोई परिवर्तन नहीं होता है, कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे समधन मान, इस वर्ग में कौन सा है? म है। इसके आगे भी क्या है? म है। हमारा नियम क्या कहता है? यदि स्वर रहित म के आगे अगर म या कोई स्वर आ जाएगा तो इस म में, स्वर रहित म में प्रथम वर्ण प्रथम वर्ण में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो ये क्या बन जाएगा? स, म, यू का यू आ जाएगा और ये हमारा बन जाएगा सम्मान, और ये हमारा बन जाएगा सम्मान। इसी तरीके से देखो आ, समाचार, क्या समाचार, ये समाचार है ना। समधन आचार, ये क्या है? स्वर रहित म है। स्वर रहित म के आगे कौन सा वर्ण है? स्वर रहित म के आगे स्वर की मात्रा है, आ की मात्रा है, तो ये क्या बन जाएगा? समाचार बन जाएगा। ध्यान में आ गया। इसी प्रकार के सारे अपने बढ़िया क्लासिक एग्जाम्पल आपको दे रखे और आपको पता ही है अपनी रीति नीति क्या है। पेन पेपर कॉपी लेके साथ बैठना होता है, हम आपको उदाहरण देते हैं, आपको कॉपी पेन पर करने हैं, उसके बाद मेरे साथ में अपन एक बार डिस्कस कर लेते हैं। चलिए भैया करें फटाफट, गिनती के छह सात हैं। चलो पॉज कर लिया करो, पॉज करके कर लिया करो। समाचार हमने देख ही लिया। समधन आचार, समधन मान, ये स्वर आ रहा है, ये म की मात्रा आ रही है। सम्मेलन, म की मात्रा नहीं, म वर्ण आ रहा है। समधन ईक्षा, समीक्षा, समाज, समधन। अभी देखो समाज बड़ा अच्छा है ये, हाँ? ये समाज बड़ा अच्छा है। अब ये समाज नहीं है भैया, ये समास है, ठीक है। क्या है मित्र? ये समास है। समधन आस, क्या है? समधन आस, समधन आलोचना, आलोचन कर दो, चाहे आलोचना कर दो, तो ये भी अच्छा है। सम्मोहित, समधन मोहित। और ये ध्यान रखना, सब में जो वर्ण पहला इसमें वर्ग में वर्ण आ रहा है अंतिम वाला म, ये स्वर रहित आ रहा है। और स्वर रहित म के आगे यदि वही म वापस आ जावे या कोई स्वर आ जावे तो यह म में कोई परिवर्तन नहीं होगा। चलें आगे और उदाहरण देख लो।
म संबंधी ये भी तो आठ ही था, इसने यहाँ भी नियम नंबर आठ लिख दिया, चलो कोई नहीं। हाँ, म संबंधी दूसरा नियम देखो, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है। अभी तक हमने क्या देखा कि यदि स्वर रहित म के आगे म आ जाता है या कोई स्वर आ जाता है तो स्वर रहित म में कोई परिवर्तन नहीं होता, जैसे हमने सम्मान और समाचार में देखा। अब देखो, अब हो जाएगा अपना नियम नंबर आठ, म के आगे यदि म को छोड़कर, अभी तो, तो हम म को लेकर देख रहे थे नियम, यदि म नहीं आता है और कोई वर्गीय व्यंजन आए, क्या कोई वर्गीय व्यंजन आए तो क्या हो जाएगा? अगर कोई भी वर्गीय व्यंजन आएगा, कोई भी आए, आए भी ठीक होता है और आए भी होता है। अब आए इसने किया है तो अपन एक ही मात्रा लगाते हैं। म को छोड़कर कोई वर्गीय व्यंजन आए तो क्या हो जाएगा? ये म अनुसार में बदल जाएगा या पंचम वर्ण हो जाएगा। क ख ग घ ण, हाँ हमने देखा तो च छ ज झ ण, ट ठ ड ढ ण, त थ द न, त का ना पंचम वर्ण कौन कौन सा हो जाएगा? न हो जाएगा। ये हमने देखा ही था, च छ ज झ ण, क ख ग घ ण, ये हमने देखा ही था। प फ ब भ म पंचम वर्ण में चले जाएगा। संदेश, अब ये संदेश है, इसको मैं आपको एक उदाहरण देके बताता हूँ, ठीक है। समधन देश, ये हमारा क्या है? स्वर रहित म है, इसके आगे कौन सा वर्ण है? वर्गीय व्यंजन आ रहा है ना, द आ रहा है, म तो नहीं आ रहा ना, कोई स्वर भी नहीं आ रहा, तो क्या हो जाएगा? ये जो म है अनुस्वार बन जाएगा, या तो अनुस्वार बन जाएगा या फिर भैया ये आपके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? पंचम वर्ण में कन्वर्ट हो जाएगा। क्या बन जाएगा? पंचम वर्ण में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर है? या तो यूँ आएगा या फिर ये आपके बिंदी में आएगा। दो मैं आपके लिए एक बार करके देता हूं, सम प्लस देश, तो यहाँ पे बिंदी क्यों आ रही है ये ध्यान रखना, ये म क्यों नहीं रह जाता? पुराना नियम जो था उस उसमें अगर आप भूल जाओगे तो आपके हिसाब से तो ये समदेश हो जाना चाहिए था, लेकिन ये समदेश नहीं होगा, ये संदेश होगा। देखो ये शब्द तो क्या है आप जानते हो इसलिए पकड़ लोगे। कई बार क्या होगा वो ऐसे शब्द दे देगा जो हमने सुने नहीं होंगे, तो फिर आप सम, ये यही रूल होगा लेकिन संकट हो जाएगा। तो इसलिए भैया इस रूल को ध्यान रखने की हमें आवश्यकता है। क्लियर? तो ये क्या हो जाएगा? समदेश, समधन गठन। लो अब एक मिनट पॉज करो, पॉज करके आप क्या करें, इसका फटाफट अभ्यास करें। चलो, संतोष, समधन तोष क्या है?
समधन तोष। देखो सामान्यतः ये जो है ना, ये संधि विच्छेद से संधि करने के लिए अधिकतम अधिकतर आता है एग्जाम में। सन्यासी, क्या अधिकतर इसको सही मानते हैं? समधन न्यासी, ये ठीक है ना? समधन न्यासी, समधन न्यासी। संगति, समधन गति, ये वाला जो पंचम वर्ण आ रहा है, क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पर ग है, तो ग का पंचम वर्ण क्या होगा? क ख ग घ ण, ठीक है ना। और यहाँ पर म न क्यों बना? ये न है, खुद ही पंचम वर्ण है, तो यहाँ पर पंचम वर्ण न वाला नहीं आएगा, इसीलिए यहाँ पर न आया है, ठीक है। यहाँ पर न क्यों आया है? यहाँ पर न पंचम वर्ण इसलिए आया क्योंकि त है, त वर्ण है इसके आगे वाला, ये देखा ना, म के आगे क्या है? त है, वर्गीय व्यंजन है, त थ द ध न। अब मैं आपको इसलिए थोड़ा इतनी जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि हमने बेसिक्स और कई सारे हमारे संधि के जो रूल कर लिए हैं, तो अब आप मेरे साथ में बड़े अभिज्ञ हो गए हैं, जानकार हो गए हैं, शैली समझ गए हैं, समझ गए मित्र। और यहाँ पर या तो बिंदी आएगी या फिर अनुस्वार आएगा या फिर पंचम वर्ण आएगा। आगे संजय, समधनजय, पमधन चन, संबंध, समधन कलन, समधन पूर्ण। ये दो तीन अच्छे शब्द हैं, एक बार इन्हें पुनः चेक करो। संपूर्ण और आपका हो गया संकलन, ठीक है। चलें आगे, चलो ये हो गया अपना, आगे बढ़ते हैं। मां संबंधी एक और नियम है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है। इस नियम में क्या है, देखो अभी तक हमने कोई वर्गीय व्यंजन देखे थे, लेकिन कुछ व्यंजन ऐसे हैं मित्र जो थोड़े विशेष हैं। हाँ, उनके आगे पंचम वर्ण बिल्कुल आ ही नहीं सकता, उनके आगे क्या आएगा? अनुस्वार ही होगा। क्या? उनके आगे अनुस्वार ही होगा। अब देखो <clears throat> नियम क्या कहता है, यदि स्वर रहित म है और इसके आगे य र ल व स श स ह यदि ये आ जावे तो म किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? अनुसार में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे पहला ही इसमें उदाहरण है संवाद। हम क्या करेंगे? समधन वाद। अब यहाँ पर क्या आ रहा है? वर्गीय व्यंजन व आ रहा है। और हमने क्या बोला था? यदि व है तो ये जो म है ये पंचम वर्ण में कन्वर्ट नहीं होगा, अनुस्वार में ही कन्वर्ट होगा। ये क्या बन जाएगा? संवाद बन जाएगा। कुछ अपवाद हैं वो भी अभी अपन देखेंगे। चलो मैं आपको इसका अभ्यास करो, फिर फटाफट अपन इसको डिस्कस कर लेते हैं। चलिए, पहला कौन सा है? संवाद। कौन सा है मित्र? संवाद। समधन, समधनवाद, समधन छह छह, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये संशोधन, समधन शोधन, देख लो यहां पर क्या आ रहा है? ये श आ रहा है, यहां पर व आ रहा है, यर लव स श आएगा तो ये अनुस्वार ही बनेगा, ध्यान रखना। समधन चय, समधन यम, संयोग, समधन योग, समधन सार, समधन हार, समधन रक्षण और समधन लग्न। सही है भैया? हाँ? एक और होता है सम, संवेग। संवेग भी एक अच्छा उदाहरण में आता है, उसको भी देख लो। संवेग, समधन वेग, समधन वेग। अच्छा, कुछ अच्छे अच्छे आपके एक ये सम्राट है, ये अपवाद के अंतर्गत आता है, ये अपराध के अंतर्गत आता है। आप क्या बोलते हो? सम्राट। क्या बोलते हो मित्र? सम्राट। क्या बोलते हो? सम्राट। अच्छा, ये जो सम्राट लिखा हुआ है, ये म के नीचे अपने र सीखा है, हाँ, इसमें टेढ़ा पाया वाला अपना र आ रहा है। अब मुझे इतना से एक बार बताओ कि इस म में म जो है वह पूर्ण स्वर है, मतलब इसमें अस्वर समाहित है या नहीं समाहित है? ध्यान रखना, इस सम्राट में ये जो म है ये तो स्वर रहित है। ये र की जो नीचे ये आप देख रहे हो ना तिरछा, ये वाला र, ये अपना र इसमें पूरा है, ध्यान रखना। ये कौन सा है? समधन राट, समधन राट। अब होने को तो दोस्तों मित्र क्या है, ये आधा मैं आ रहा है और आगे क्या आ रहा है, र आ रहा है। हमारा नियम क्या कहता है, यहाँ पर र है, यहाँ पर र है, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, अनुस्वार ही आना चाहिए। लेकिन भैया ये अपवाद है सम्राट में। अब सम्राट में ये म क्यों आ रहा है, मतलब स्वर रहित म क्यों आ रहा है, चूंकि ये अपराध है, अब ये अपवाद है, ध्यान रखना। अब इसमें पीएचडी करने की आपको भी आवश्यकता नहीं है, लेकिन अपने सभी वर्णों के लिए कुछ ना कुछ नियम तय हैं। अब हमें कोई पीएचडी इसमें करनी नहीं है, लेकिन इसको सीधे सीधे पकड़ लो कि सम्राट है ये। क्लियर? ये दो और अच्छे एग्जाम्पल है, इनको और देख लो। अकिम प्लस चन, ये ऊपर अनुसार नहीं, अकिम धन चन, किन्नर, किम धर नर, ध्यान रखना किम धर नर, क्यों हो गया ये किम धर नर, सही है, रूल देखो। और कई बार मैं फिर कह रहा हूं कि देखो इन छोटे छोटे एग्जाम्पल को तो आप कर लोगे, लेकिन कई बार ऐसा एग्जाम्पल आ जाएगा कि फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। जैसे किन्नर वाला ही आ गया, जल्दबाजी में ध्यान ही नहीं आएगा आपको क्या करना है, किम धन नर आएगा ये, समझ गए। इसी प्रकार से कोई ऐसा वर्ड आ गया कि आपने सुना ही नहीं हो और उधर आगे ना हो और यहाँ पर म हो, तो आपकी दिक्कत आ जाएगी। तो देखो यहाँ पर तो क्या था, वर्गीय व्यंजन आ गया ना, तो न है तो न ही हो जाएगा, तो इसलिए किन्नर हो जाएगा। ये जो म किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, उसी वर्गीय व्यंजन में कन्वर्ट हो जाएगा, किन्नर में। हाँ, इसमें अनुसार मत लगा देना इसमें, लेकिन न में ही कन्वर्ट होगा। ठीक है मित्र, चलिए ये दो बड़े प्यारे एग्जाम्पल थे, इनको हमने कर लिए। देखो हम हमारे जीवन का थोड़ा थोड़ा समय लगा के हम बहुत कुछ करते जा रहे हैं, आपको ध्यान में नहीं आएगी ये बात। और जितना करा रहे हैं इसको अच्छे से कर लो। और डेली की आपकी जो दिनचर्या है उसमें ये छोटे छोटे तीस तीस चालीस चालीस मिनट के, पच्चीस पच्चीस मिनट के ये जो आपकी एडिफिकेशन है ना आपकी तैयारी की, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये जो आपका शांति काल चल रहा है ना, जब तक कि आपकी नोटिफिकेशन नहीं आ रही, यही शांति काल की आपकी तैयारी आपको भैया एसडीएम बनाएगी और कोई दूसरा तरीका नहीं है। नोटिफिकेशन आने के बाद तो भेड़ बकरी घोड़ा सब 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 तैयारी करने लग जाएंगे। आपको एज लेनी है तो भैया यही सही समय है एज लेने के लिए। हाँ चलिए, बहुत बहुत बढ़िया मित्रों, फटाफट तुम करते हो। और आ, वो junior Accountant का जो भी करना चाहते हो इसमें मैसेज कर देना। और RAS Mains के लिए जो छोटे वाले कैप्सूल हैं उसके लिए भी कोई विद्यार्थी अलग से पढ़ना चाहता है तो एक बार इसमें मैसेज कर लेना। हम बेसिकली इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं कि भैया कैसे कैसे हम कौन कौन से टॉपिक लेके आ, इसको आगे हम पढ़ा सकते हैं ना। वैसे तो हम पढ़ा पूरा RAS Mains के सकते हैं, बीच में हमने कोर्स भी लॉन्च किया था, लेकिन हमारे दो तीन फैकल्टीज थी वो दिल्ली में ही अभी बेस्ड थी, वो यहाँ नहीं आ पाई थी, मतलब दिल्ली में वो कॉलेज में है बेसिकली ना, और संविदा पे लगे हुए हैं।
उनका बीच में आने का था, लेकिन वो एक्सटेंड हो गया था। एक्सटेंड होने की वजह से फिर हमने वो कोर्स को डिले कर दिया था, फिर उसको अभी हमने होल्ड पे ले दिया ना। लेकिन अब हम उसको चालू करने जा रहे हैं। लेकिन जैसे जो हमारा वाला पक्ष है, मेरे जो पक्ष है मजबूत मैं मानता हूँ, जैसे मैनेजमेंट ऑडिटिंग अकाउंटिंग वाला है, ये पार्ट मैं ही कराऊंगा, इकोनॉमिक्स मैं ही कराऊंगा, तो ये वाला पार्ट अपन स्टार्ट कर देंगे। फिर बाद में जब अपन को ज्वाइन कर लेंगे बाकी जो अपने दोनों गुरु जी हैं, तो फिर अपन साथ साथ आगे बढ़ा लेंगे। चलिए, बहुत बढ़िया, राम राम साहब।